हेलो Coder Army, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब अपनी जिंदगी में मचा रहे होंगे। तो आज हम पढ़ने वाले हैं Bubble Sort. कल हमने पढ़ा था कि सॉर्टिंग क्या होता है, कि किसी भी चीज को एक प्रॉपर वे में अरेंज करना, उसी को हम क्या कहते हैं, सॉर्टिंग कहते हैं। कि नंबर दिए हैं उनको असेंडिंग ऑर्डर में लगा दो या फिर डिसेंडिंग ऑर्डर में लगा दो। तो वही आज हम देखने वाले हैं एक और दूसरी एल्गोरिथम जिससे हम सॉर्टिंग कर रहे होंगे, वो होता है Bubble Sort. क्लियर? हाँ भैया क्लियर। तो सिलेक्शन सॉर्ट तो कल चमक गया था, आज आपको Bubble Sort चमकाते हैं। फिर से हम वही एग्जांपल लेते हैं जो हमने कल लिया था कि एक स्कूल है, वहां असेंबली में लाइन लगी हुई है। क्लियर? तो ऐसे ही उन बच्चों की हाइट है, अभी वो ऐसे खड़े हो रखे हैं। पहले बच्चे की हाइट सात है, इसकी चार है, इसकी आठ है, इसकी पांच है और इसकी तीन है। इनको इंक्रीजिंग ऑर्डर में लगाना है, इंक्रीजिंग ऑर्डर में। क्लियर? प्रॉब्लम स्टेटमेंट कैसे लगाऊंगा? कल हमने सिलेक्शन सॉर्ट से सीखा था कि जो सबसे बड़ा है उसको, ओ सॉरी, जो सबसे छोटा है उसको सबसे आगे ले आओ, फिर उसके बाद जो उसके बाद छोटा है उसको उसके बाद, ऐसे करके हमने सिलेक्शन सॉर्ट से किया था। यही किया था? हाँ भैया यही किया था। तो मैंने कहा इसके अलावा भी तो और चीजें हो सकती हैं, क्या चीज हो सकती है? अब मैं अपना एग्जांपल लेता हूं, ठीक। हम क्या स्ट्रेटजी यूज कर सकते हैं इसके लिए? मान लो मैं इस बंदे को देखूं, मैंने देखा इसको, ये है सात, मैंने कहा तेरे बगल वाला तो भाई तुझसे छोटा है, तो मैंने मारा इसकी रैपिड, इसको भगाया पीछे। क्लियर? क्लियर? हाँ। फिर मैंने देखा अब ये सात और ये आठ ऐसे हैं, मैंने देखा ये आठ वाला तो क्या है, बड़ा है, तो मैंने बोला तो अभी यहीं खड़ा रहे, अब मैं आठ वाले को बताता हूं। फिर मैंने आठ और पांच को देखा, मैंने कहा भाई तू तो ये तो छोटा है और तू बड़ा है, इसके रैपिड मारा, इसको भी पीछे भेजा और पांच को इसके आगे लेके आया। क्लियर? हाँ भैया। फिर मैंने आठ और तीन को कंपेयर किया, मैंने कहा अबे तू तो छोटा है, फिर इसके रैपिड मारा और फिर से इसको पीछे भेजा। तो ऐसे करके इससे क्या हासिल हुआ मैं कि अब सबसे बड़ा हाइट वाला लास्ट में आ चुका है। क्लियर? आ चुका है ना? हाँ भैया दिख रहा है। हाँ, अब मुझे पता है कि सबसे बड़ा हाइट वाला लास्ट में आ गया होगा, क्योंकि मैं आगे से देखते हुए आ रहा था कि सबसे बड़ा हाइट वाला कौन है, कंपेयर कर रहा था और लास्ट में ले आ रहा था। ऐसे करके मैं असेंबली में लगा सकता हूं, पर अभी तो एक ही बंदा आया है, अभी ये भी बचे है ना। हाँ, तो फिर से मैंने स्टार्टिंग से स्टार्ट किया, मैंने देखा कि चार और सात यहां से स्टार्ट किया, मैंने कहा तेरे बाद वाला तो क्या है, तुझसे बड़ा है तो तू यहीं पर रहेगा। फिर मैंने सात को बोला कि भाई तेरे बाद वाला तो तुझसे छोटा है, तुझसे आगे कैसे खड़ा है? फिर उसको थप्पड़ मारा और इसको आगे लिया है, पांच और सात पीछे चला गया। फिर मैंने सात को तीन के साथ कंपेयर कराया, मैंने कहा अरे तू तो छोटा है, तू आगे आ, तो वो आगे आ गया, सेवन पीछे चला गया। अब इसके बाद कंपेयर करने की जरूरत नहीं है क्योंकि वो सबसे बड़ा है, इसलिए वो पहले लास्ट में आ चुका है। अब मुझे पता है मेरा डेटा यहां तक सॉर्ट हो चुका है। तो मैं इसमें कर क्या रहा हूं, अगर आपने थोड़ा गौर किया होगा, एक एक करके सबसे बड़े वाले को पीछे लेके जा रहा हूं और ऐसे ऐसे करके लेके जा रहा हूं। ठीक? हाँ भैया। उसके बाद मैं फिर से आगे आया, तो आप यहाँ पे चार को मान लेते हैं, फिर से हमने वही काम किया, चार को देखा, बोला भाई बताओ, उसने कहा ये तो मुझसे बड़ा है, तो हमने कहा वहीं रहो। फिर फिर पांच को बोला तीन के लिए, इसने कहा अरे तू तो क्या है, छोटा है, तो पांच को थप्पड़ मार के पीछे भगाया और तीन को आगे लिया है। क्लियर? अब क्या यहां कंपेयर करने की जरूरत है? मुझे पता वो ऑलरेडी इससे बड़े होंगे तो उनको कंपेयर करने की जरूरत नहीं है, ये खत्म हो गया। मुझे पता अब यहां तक सॉर्ट हो चुका है। अब फिर से यहां से मैंने स्टार्ट किया, मैंने चार को बोला अरे तीन तो तुझसे छोटा, तो आगे क्या कर रहा है, इसके थप्पड़ मारा, इससे भी पीछे भेज दिया और तीन को आगे लिया। अब इसके बाद कंपेयर करने की जरूरत है नहीं है, तो मुझे पता चल गया यहां तक सॉर्ट हो चुका है। तो ऐसे करके मैंने अपने किसको सॉर्ट कर दिया, और इसी को बोलते हैं हम Bubble Sort. क्या बोलते हैं? Bubble sort. बबल देखें कैसे होते हैं, गोल गोल, तो बबल ऐसे बनते हैं ना, एक एक करके चलते हैं, ऐसे ऐसे करके, फिर इधर आता है, फिर इधर आता है, फिर इधर आता है, ऐसे ऐसे करके चलते हैं बबल। ये भी वैसे ही चल रहा है कि मैं आमने सामने वालों को देखता हूं, जो बड़ा है उसे पीछे करो, फिर इन दोनों को कंपेयर करो, अच्छा तू बड़ा है तू पीछे जा, फिर इनको करा, इसने देखा ये बड़ा है तो तू यहीं रह, अब मैं इसको आगे वाले से कंपेयर करूंगा। तो कंपेरिजन करते करते मैं पीछे लेके जाता हूं। तो पहले राउंड में सबसे बड़ा एलिमेंट लास्ट में, सेकंड राउंड में जो दूसरा बड़ा एलिमेंट वो लास्ट में, तीसरे राउंड में जो तीसरा सबसे बड़ा वो लास्ट में, चौथे राउंड में जो चौथा सबसे बड़ा वो लास्ट में, और जब वो आ गए खत्म हो गया मेरा Code. ऐसे ही अपना क्या चलता है, Bubble Sort चलता है। क्लियर है? हाँ। ये स्ट्रेटेजी हम लगा सकते हैं? हाँ भैया लगा सकते हैं। बढ़िया थी? हाँ। असेंबली अगर कभी हुई और आपको मौका मिला कि बच्चों को अरेंज करो आप प्रॉपरली, तो आप ये स्ट्रेटेजी बिल्कुल यूज कर सकते हो उनको असेंडिंग ऑर्डर में लगाने के लिए। तो बताओ ये कॉन्सेप्ट चमका ही नहीं चमका? हाँ भैया चमक गया। पर भैया इसको Code में कैसे करेंगे कन्वर्ट? तो मैंने कहा पहले एक बार प्रॉपर वे में Bubble Sort क्या होता है उसको देखते हैं। हम इंट्यूशन समझ गए कि हम कैसे उसको पीछे लेके जा रहे हैं, कैसे मैंने उनको अरेंज किया। क्लियर है? हाँ भैया क्लियर है। अब मैं इसको दूसरे पेज में लिखता हूं। तो मान लो ये ऐसे था, सात चार आठ पांच तीन, अब प्रॉपर वे में कर रहे हैं। ओके, अभी तो मैंने सिर्फ आपको क्या समझाया था कि हम कैसे उसको अरेंज कर रहे हैं। अब देखो ये मेरा एग्जाम्पल हो गया। हाँ भाई, अब मैंने कहा स्टार्ट होगा राउंड वन, आपका क्या होगा, राउंड वन स्टार्ट हुआ, राउंड वन क्लियर। हाँ, राउंड वन में सबसे पहले ये दो कंपेयर होंगे, ठीक है, जो बड़ा होगा वो पीछे चला जा रहा है, सेम बात है, तो चार इधर आ गया, सात इधर आ गया, आठ पांच तीन, ठीक। अब इन दोनों को कंपेयर करूंगा, क्लियर है। अभी राउंड वन ही चल रहा है, अभी राउंड वन खत्म नहीं हुआ है। तो आठ और सात में से कौन बड़ा है, आठ बड़ा है, तो कोई स्वैप नहीं होगा, तो वो ऐसे का ऐसे ही रहेगा। क्लियर? हाँ, अब इन दोनों को करूंगा, कौन बड़ा है, एट, तो एट पीछे चला जाएगा, फाइव आगे आ जाएगा, ऐसे करके। क्लियर? अब किसको करूंगा, इन दोनों को, ठीक। तो कौन बड़ा है, एट, तो एट पीछे आ गया।
ऐसे करके। तो अब मेरा राउंड वन कंप्लीट हो गया। क्या कंप्लीट हो गया? राउंड वन, क्योंकि जो सबसे बड़ा था वो लास्ट में आ चुका है। क्लियर है? हाँ। तो पहले मैंने इन दोनों को किया, फिर इन दोनों को, फिर इन दोनों को, फिर इन दोनों को, और फिर लास्ट में मुझे लास्ट में मिल गया। क्या ये क्लियर है आपको? क्या ये क्लियर है? हाँ भैया, ये तो मुझे अच्छे से क्लियर है। ठीक, तो यहां से यहां कैसे पहुंचे वो हमें समझ आ चुका है। अब ये जो हो, हो चुका है मेरा राउंड वन यहां पे कंप्लीट, ऐसे करके। ठीक, मुझे पता है यहां तक ये सॉर्टेड है, यहां तक। अब इसके बाद फिर से वही चीज हमें दोबारा करनी है जो अभी हमने करी थी, मुझे इसको नहीं छेड़ना। फिर से स्टार्टिंग से पहले इन दोनों को कंपेयर करो। राउंड टू मैं यहां से स्टार्ट कर रहा हूं, राउंड टू। ठीक, चार और सात में से कौन बड़ा है? सात, तो वो वहीं रहेगा, कोई चेंज करने की जरूरत नहीं है। सात ऐसे लिख देता हूं पहले। ठीक, अब ये दो कंपेयर होंगे, सात और पांच में से बड़ा कौन है? सात, तो वो पीछे चला जाएगा। ठीक, हाँ, अब सात और तीन को कंपेयर करूंगा, कौन बड़ा है? सात। यहां तक मेरा अब सॉर्ट हो चुका है। Round two complete, round two क्या हो चुका है? कंप्लीट हो चुका है, क्योंकि अब मुझे सात को इसके साथ कंपेयर करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मुझे पता है वो ऑलरेडी उससे बड़ा है। जो सबसे बड़ा एलिमेंट है उसको सबसे पहले हमने लास्ट में ले लिया, जो दूसरा उसके बाद उसको, फिर तीसरा, ऐसे करके हम सॉर्ट कर रहे हैं। यहां तक क्लियर? हाँ भैया। इसको दूसरे पेज में लिखूं? हाँ। तो मैंने कहा अभी तक मेरे दो राउंड कंप्लीट हो चुके हैं, अब मेरे पास रिजल्ट ये रहा, ये रहा था। ठीक, हाँ, राउंड थ्री चला दूं, राउंड थ्री बोलूं? हाँ भैया, राउंड थ्री। फिर से वही, पहले इन दोनों को कंपेयर करो, जो बड़ा होगा पीछे, तो मैंने कहा अभी कोई बड़ा नहीं है, तो ये ऐसे के ऐसे रहेंगे। फिर इन दोनों को कंपेयर करो, कौन बड़ा है? पांच, तो वो पीछे आ जाएगा। अब क्या पांच या सात को कंपेयर करने की जरूरत है? नहीं, क्योंकि मैंने कहा ये ऑलरेडी सॉर्टेड है, उससे बड़े हैं वो हमें पता है। तो अब ये यहां पे आके कंप्लीट, तो राउंड थ्री यहां पे आके कंप्लीट, मुझे पता है इसके बाद सारे सॉर्टेड वे में कंप्लीट। हाँ भैया समझ आया। फिर से वही कहानी, फिर से राउंड फोर की अगर मैं बात करूं, पहले चार और तीन कंपेयर होंगे, ठीक, जो बड़ा होगा पीछे आएगा, तो चार पीछे आ गया, तीन जरा, बाकी पांच सात आठ। क्या चार और पांच को कंपेयर करने की जरूरत है? नहीं है, क्योंकि मुझे पता है ये सब इससे बड़े ही होंगे, ये सब इससे बड़े ही होंगे, तो मैंने यहां पे आके कंप्लीट कर दिया। अब मैं देख पा रहा हूं कि चार राउंड बाद मेरा जो एरे है वो सॉर्ट हो चुका है, हुआ है नहीं हुआ है? हाँ, तो हमने क्या करा इसमें बबल बनाया है। देखो ये पहले इन दोनों को कंपेयर, फिर इन दोनों को कंपेयर, ऐसे करके मैंने बबल बनाया। ये देखो पहले इन दोनों को कंपेयर, फिर इन दोनों को, बबल की फॉर्म में जा रहा ना, बबल ऐसे तो बढ़ते हैं आगे। इस तरीके से मैंने अपने आंसर को अचीव किया है। तो हमारा यहां पे आके पूरा एक सॉर्टेड एरे बन चुका है, ये रहा। तो बताइए ये आपको चमका या नहीं चमका? हाँ भैया ये तो मुझे अच्छे से चमक गया। समझ आया क्या करा? हाँ भैया एक एग्जाम्पल और, मैंने कहा एक एग्जाम्पल और ले लेते हैं। मान लो आपके पास एरे दे रखा है ऐसे करके, पांच, चार, तीन, दो और एक। ठीक, इसे असेंडिंग ऑर्डर में लगाना है, अब ये डिसेंडिंग ऑर्डर में। ओके, कैसे करूंगा? मैंने कहा फिर से हम वही चीज फिर से करने वाले हैं जो अभी मैंने करके दिखाई आपको। पहले पहला राउंड स्टार्ट हुआ, राउंड बोलो पांच बोलो कुछ भी बोल सकते हो। ओके, तो मैंने बोला पांच या चार में से कौन बड़ा है? उसने कहा पहले ये दो कंपेयर हुए, पांच, तो पांच पीछे आएगा, तीन दो एक। क्लियर? हाँ। फिर पांच या तीन कंपेयर हुए, कौन बड़ा है? पांच, तो पांच पीछे चला जाएगा। फिर पांच या दो कंपेयर हुए तो पांच पीछे आ गया। क्लियर? फिर पांच या एक कंपेयर हुए, मैंने कहा अब राउंड कंप्लीट हो चुका है, ये सबसे लास्ट में आ चुका है। तो जब ये लास्ट में आ गया तो मुझे पता है ये सबसे बड़ा एलिमेंट होगा। क्लियर है? हाँ। इसके बाद मैं राउंड टू शुरू कर दूंगा, फिर से वही, पहले चार या तीन को क्या करो, कंपेयर करो, कौन बड़ा है? चार। क्लियर? फिर चार या दो को, फिर चार या एक को। कंप्लीट। क्या चार या पांच को करने की जरूरत है? नहीं है, क्योंकि मुझे पता है ये यहां से ये सबसे बड़े एलिमेंट होंगे। तो अब ये यहां पे हो चुका है, तो अब मुझे कंफर्म है कि मेरा यहां तक सारे सबसे बड़े एलिमेंट हैं, चार और पांच, ये सॉर्टेड ऑर्डर में है। ठीक, तो आप देख पा रहे हो कि हर एक राउंड के बाद पहले राउंड में एक एलिमेंट हो गया था, दूसरे राउंड खत्म होने में दो एलिमेंट मेरे लास्ट में आ चुके हैं, है ना। सबसे बड़े वाले को मैं एक एक करके पीछे लेते जा रहा हूं, लाइन बाई लाइन। क्लियर है? हाँ। इसको सेकंड पेज में लिखूं? हाँ भैया। तो मैंने कहा ये ऐसा दिख रहा है, three two one four five, दो राउंड कंप्लीट हो चुके हैं, तो दो एलिमेंट, दो, दो सबसे बड़े वो पीछे खड़े हो रखे हैं। राउंड थ्री स्टार्ट करा, हाँ। अब फिर से वही, पहले तीन या दो कंपेयर होंगे, फिर तीन या एक कंपेयर होंगे। क्या इसके बाद कंपेयर करने की जरूरत है? नहीं भैया। तो मैंने बोला अब ये यहां तक सॉर्ट हो चुके हैं, ठीक, इसके बाद कंपेयर करने की जरूरत नहीं है। तो तीन राउंड बाद तीन एलिमेंट पीछे है। क्लियर है सॉर्टेड वे में? हाँ भैया। अब इसके बाद कौन सा राउंड शुरू होगा? चौथा। चौथे राउंड में क्या होगा? पहले ये दो कंपेयर होंगे, जो बड़ा होगा वो पीछे आ जाएगा। क्लियर? ये आ गया। क्या दो और तीन को कंपेयर करने की जरूरत है? मुझे पता है यहां तक ये सॉर्टेड था, ठीक है, इसके बाद कंपेयर करने की जरूरत नहीं है, तो ये खत्म हो चुका है, मुझे पता है। अब ये यहां तक पूरा चार राउंड के चार एलिमेंट सॉर्टेड है। क्या पांचवा राउंड चलाने की जरूरत है? सिर्फ एक ही एलिमेंट बचा है, इसके लिए कोई भी राउंड चलाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अगर मैंने चार सबसे बड़े एलिमेंट पीछे लिख दिए और पांच एलिमेंट है तो एक जो सबसे छोटा होगा वो क्या होगा? सबसे आगे ही होगा। क्लियर है? हाँ। इसको आप ऐसे अज्यूम कर सकते हो कि आपके क्लास में पांच बच्चे हैं। क्लियर? हाँ। तो पहले मैंने सबसे बड़ी वाली हाइट को निकाला, फिर उसके बाद सेकंड, उसके बाद थर्ड, उसके बाद फोर्थ, तो फिफ्थ वाला ऑटोमेटिकली आएगा। तो ये वही करा हमने। तो बताइए यहां तक चमका नहीं चमका? हाँ भैया, यहां तक मुझे चमक गया। तो हमने एक चीज क्या यहां पे गौर करी, अगर मेरा एन पांच है तो नंबर ऑफ राउंड कितने चलेंगे हमारे?
कितने चलेंगे भैया? चार चलेंगे। क्लियर है? अगर n है तो n माइनस वन राउंड चलेंगे, अगर n है तो n माइनस वन राउंड चल रहे होंगे। क्लियर? हाँ भैया, ये मुझे कुछ सेंस बना रहा है। मैंने कहा सॉल्यूशन में जंप करने से पहले एक चीज को देखते हैं, और अगर हम उसको कर पाए तो भैया आपको चीज समझ आ चुकी है। यहां तक कोई गड़बड़ नहीं भैया, कुछ गड़बड़ नहीं है, मजा आ रहा है सीखने में। तो मैंने कहा एक काम करते हैं, आपको एक एरे दे रखा है इस टाइप का, ठीक? हाँ भैया, इस टाइप का एक एरे दे रखा है। इसमें यह करना है कि जो सबसे बड़ा एलिमेंट है उसको लास्ट में लेके चले जाओ, एक ही बार एक ही एलिमेंट को लेके जाना, बस एक एलिमेंट को, कि जो सबसे बड़ा है उसको सबसे लास्ट में लेके चले जाओ। और इसमें हम जो स्ट्रेटेजी यूज कर रहे होंगे वही Bubble Sort वाली, कौन से, कि इन दोनों में से बड़ा कौन है, तो इनमें इन दोनों में से मैंने देखा बड़ा कौन है, सात, तो सात पीछे आ जाएगा, चार आगे आ जाएगा, ठीक। फिर मैंने सात आठ को कंपेयर किया, कौन बड़ा है, अच्छा सात आठ में कुछ नहीं हुआ। फिर मैंने बोला आठ एक में से बड़ा कौन है, आठ है, तो आठ पीछे आ जाएगा। फिर मैंने आठ है पांच में से कौन बड़ा है, आठ, तो आठ पीछे आ जाएगा। ऐसे करके ये वाली स्ट्रेटेजी मुझे यूज करनी है जो मैंने अभी आपको करके दिखाया। तो इसको अंडू कर लेते हैं ताकि मैं अपने क्वेश्चन में सॉल्व कर पाऊं। चलो समझ गए ना? हाँ, गोल क्या है कि सबसे बड़े वाले एलिमेंट को बबल की तरह लेते हुए लास्ट में ले आओ, बस यही मेरा गोल है। एक ही बार इसे करना है, बार बार नहीं करना, ये मेरा गोल है। तो स्टार्ट कहां से करूंगा, ये जीरो वन टू थ्री फोर ऐसे होगा, है ना। स्टार्ट मुझे यहां से करना पड़ेगा, यहां से, यहीं से करना पड़ेगा। हाँ, तो लिख दूं कि फॉर आई इक्वल टू, कहां से स्टार्ट कर रहा हूं, जीरो से लेके कहां तक लेके जाना है इसे भैया, यहां पे, फिर यहां पे, फिर यहां पे, और यहां तक वो जाएगा, है ना। ऐसे ही करता हूं ना बबल बनाते हुए, पहले मैं इन दोनों को कंपेयर करता हूं, इन दोनों को, ठीक। तो मैं आई की जगह में से जे ले लेता हूं अभी। तो मैंने स्टार्ट कर दिया, मैंने देखा पहले इन दोनों को कंपेयर करना है, तो जे इक्वल टू जीरो से जे लेस देन मान लो फाइव तक मैं ये काम करने वाला, ठीक, जे प्लस प्लस, क्लियर। हाँ, मैं क्या लिखूंगा, ये पीछे कब जाएगा, जब मेरा ये वाला एलिमेंट इससे बड़ा रहे। तो इफ एरे ऑफ जे किससे बड़ा रहे, अगर इसको मैं जे बोल दे रहा हूं, array of J plus one, clear है। अगर ये जे है तो ये जे प्लस वन होगा। हाँ भैया, तो मुझे क्या करना है इस केस में, स्वैप कर देना है, स्वैप कर दो किसको, एरे जे और array J plus one, clear है? हाँ भैया क्लियर है। यही होगा लॉजिक, हाँ भैया यही होगा, और मेरा लूप खत्म। क्लियर है? ये तो करना था मुझे एक एक करके, पहले इन दोनों को कंपेयर करो, फिर यहाँ पे आ, फिर इन दोनों को करो, फिर यहाँ पे आ, फिर इन दोनों को करो, ये करते करते मैंने ये कर दिया। अब देखते हैं क्या जो लॉजिक हमने लिखा है ये सही चल रहा है या नहीं चल रहा है, ठीक। हाँ, तो मैं यहाँ पे इसको एक्सप्लेन करता हूं आपको।
तो मैंने यहां पे लिया, अभी इनिशियली j इक्वल टू जीरो था, क्लियर है? हाँ, j इक्वल टू जीरो है, ठीक। मैं अंदर आया, जीरो लेस देन फाइव होता है, ट्रू है। इफ एरे जीरो, अगर ये क्या ये बड़ा है मेरे एरे वन से, एरे वन से, उसने कहा है, तो उसने कहा इन दोनों को स्वैप कर दो, तो इनको मैंने स्वैप कर दिया। अब ये ऐसा दिख रहा है, क्लियर है? हाँ। स्वैप करने के बाद फिर से जे की वैल्यू एक से बढ़ा दो, क्या वन लेस देन फाइव है? उसने कहा है, तो अब मैं यहां पे हूं, यहीं पे हूं ना, वन पे, हाँ। उसने कहा क्या ये वाला इससे बड़ा है, ये वाला इससे बड़ा है? नहीं है, तो कुछ नहीं करना, आगे बढ़ जाओ। तो मैं यहां पे आ गया, क्लियर है? क्लियर है? हाँ। फिर से मैंने कंपेयर किया, क्या टू लेस देन फाइव है? उसने कहा है। फिर मैंने कंपेयर किया कि क्या एट ग्रेटर है वन से? उसने कहा है, तो है तो स्वैप कर दो, तो मैंने स्वैप कर दिया। क्लियर? हाँ भैया क्लियर। फिर फिर मैं जे की एक वैल्यू बढ़ा दूंगा, अब जे आ चुका है यहां पे, ठीक। थ्री क्या लेस देन फाइव है? हाँ भैया। मैंने कहा क्या आपका कौन एट ग्रेटर है फाइव से? उसने कहा है, तो उसने कहा उसको भी स्वैप कर दो। क्लियर? हाँ भैया क्लियर, क्लियर, ठीक। फिर से गया, अब जे इक्वल टू मैंने कर दिया फोर, यहां पे आ गया। क्या फोर स्मॉलर है फाइव से? उसने कहा है। अब मैं यहां पे आऊं कि एरे फोर क्या ग्रेटर है एरे फोर प्लस वन और फाइव से? एरे फोर क्या ग्रेटर है एरे फाइव से? क्या इसके बाद कंपेयर करने की जरूरत थी ये वाला यहां पे? इसको किससे कंपेयर करूं? कुछ कंपैरिजन के लिए था ही नहीं। क्या कुछ कंपैरिजन के मेरे पास था ही नहीं, तो इससे मुझे क्या पता चला, यहां पे फाइव नहीं आएगा, यहां पे क्या आएगा, फोर तक ही आएगा। क्लियर है? क्योंकि मुझे जब भी मैं कंपैरिजन कर रहा हूं ऐसे करके कर रहा हूं। आई थिंक आपको ये लॉजिक समझ आ गया होगा कि फाइव तक क्यों नहीं लिया, क्योंकि जब मैं यहां पे खड़ा था तो मैं इन दोनों को कंपेयर कर रहा था, फिर मैं यहां पे खड़ा था तो मैं इन दोनों को कंपेयर कर रहा था, मैं यहां पे था टू पे तो मैं इन दोनों को कंपेयर कर रहा था, जब मैं यहां पे था तो मैं इन दोनों को कंपेयर कर रहा था। तो मैं यहां पे नहीं जाना चाहता, अगर यहां पे जाऊंगा तो मुझे इसको और इसके बाद वाले को कंपेयर करना पड़ेगा, उसके बाहर की वाली मेमोरी को एक्सेस करने का आपके पास राइट नहीं है। अगर आपको एक्सेस मिल भी जाता है तो आपका आंसर गलत हो सकता है। क्लियर? हाँ। तो मुझे कहां तक जाना था? यहां तक, क्योंकि मैं यहां पे पहुंच गया तो स्वैप खुद ही हो जाएगा, क्योंकि इन दोनों को कंपेयर कर रहा है, जो बड़ा है उसको पीछे डाल दे रहा है। क्लियर है? हाँ, ये क्लियर है। हाँ, तो मैं यहां से बोल सकता हूं अगर मेरे एरे की लेंथ एन है, एरे की लेंथ क्या है एन, एक दो तीन चार पांच, पांच है ना, चलो पांच मान लेते हैं। तो इसमें कितने स्वैप होंगे? एक स्वैप, एक स्वैप, ये दो स्वैप, तीन स्वैप और चार स्वैप। तो ये चार यहां पे आया, जीरो से लेके चार तक चार स्वैप। क्लियर है? हाँ भैया। तो यहां पे मैं लिख सकता हूं एन की फॉर्म में एन माइनस वन, अगर ये एन के फॉर्म में दिया होता, हाँ भैया लिख सकते हैं। यहां पे पांच था तो यहां पे चार आना चाहिए था, एन होगा तो एन माइनस वन आएगा। क्लियर है? हाँ। इतने डिटेल में क्यों बताया मैंने कहा अब हम जब हम क्वेश्चन कर रहे होंगे तो वहां पे भी हम सेम काम ही कर रहे हैं। क्लियर? ठीक, हाँ भैया चमक रहा है, हाँ भैया मजा आ रहा है। तो मैंने कहा बैक आ जाते हैं, अपने इसी एग्जाम्पल पे आ जाते हैं।
इस एग्जाम्पल है। सबसे पहले इसको नंबरिंग दे देते हैं, zero one two three four. Clear? हाँ भैया। मैंने कहा अगर एन एलिमेंट होते हैं तो आपके राउंड कितने चल रहे हैं? एन माइनस वन राउंड ही चलते हैं, round one, round two, round three, round four, चार ही राउंड चले थे। क्लियर है? हाँ। मैंने कहा इसमें पहले पैटर्न बनाने की कोशिश करते हैं। ठीक, मुझे यहां पे दिख रहा है कि भाई सबसे बड़े वाले एलिमेंट को लास्ट में लेके जाना है, जो अभी हमने प्रॉब्लम देखी वो कैसे लेके जाएंगे। पहले मुझे एरे को कहां से कहां तक देखना है, यहां से लेके इतना बड़ा मेरा एरे का साइज है। क्लियर है? क्लियर है? इतना बड़ा मेरा एरे है, इतना बड़ा तो है यहां से यहां तक। हाँ भैया ठीक। अब मैं जब इसमें लूप चलाऊंगा कहां से कहां तक चलाऊं बताइए? जीरो से स्टार्ट होगा, कहां तक जाएगा? एक कम तक। तो मैं लिख सकता हूं कि राउंड वन में जीरो से लेके थ्री तक लूप चलेगा। राउंड वन में मुझे पता है इतना बड़ा मेरा एरे है, इतना बड़ा, इतना बड़ा ही है ना, हाँ ठीक। तो मुझे लूप कहां से कहां तक चलाना पड़ेगा ताकि मैं एक एक करके पीछे लेके जाऊं? जीरो से लेके तीन तक, चार, चार नंबर हो गए कि एक कंपैरिजन मैं यहां पे करूंगा, यहां पे, ठीक, दूसरा कंपैरिजन ये हो गया, तीसरा ये हो गया, चौथा ये हो गया। तो एक बार जीरो पे करा मैंने कंपेयर, ठीक है, एक बार वन पे, एक बार टू पे, ठीक, अरे एक बार थ्री पे, इंडेक्स पे, जो जीरो से लेके थ्री तक। क्लियर है? हाँ भैया क्लियर है। तो ये तो मुझे पता चल गया कि वही काम करना मुझे एक एक करके पीछे लेके जाना है। क्लियर है? हाँ। जब मैं इस पे आया, इस वाले पे, मुझे पता है ये वाला ऑलरेडी सॉर्टेड हो चुका है। क्लियर है? मुझे यहां से कहां तक चलाना पड़ेगा, इसमें कहां से कहां तक, मुझे पता है इतना बड़ा मेरा एरे है, यहां से यहां तक, कलर चेंज कर लेता हूं। मुझे पता है यहां से यहां तक मेरे पास एरे है, मुझे पता वो तो ऑलरेडी सॉर्टेड है, जीरो वन टू थ्री, ठीक। स्वैपिंग कहां से कहां तक चलेगी? पहले एक स्वैपिंग, दो स्वैपिंग और तीन स्वैपिंग, तीन स्वैपिंग इसमें चलने वाली है। कहां से कहां तक? जीरो से लेके थ्री तक, सॉरी जीरो से लेके टू तक। क्लियर है? क्योंकि एक स्वैपिंग ये हो गई, दो और तीन, जो जीरो वन और टू। क्लियर है? हाँ भैया, क्योंकि मैं सब कुछ यहीं से उठा रहा हूं, जो मैंने अभी आपको एग्जाम्पल दिखाया था, कहां पे दिखाया था वो? ओके, ये जो मैंने आपको एग्जाम्पल दिखाया था, यहां पे दिखाया था ना, जो एरे का साइज कितना था मेरा, कितना था यहां पे, एन था, ठीक है। तो मैं स्वाइपिंग कितनी कर रहा था बताइए, कितनी कर रहा था? जब एन साइज था आपका तो मैं चार स्वाइपिंग कर रहा था, एन माइनस वन स्वाइपिंग। तो मैं लिख सकता हूं कि यहां से यहां तक मुझे जाना था बस, अगर इतना बड़ा एरे है तो यहीं तक ही जाना है मुझे। क्लियर है? जीरो से लेके थ्री तक, क्योंकि लेस देन फोर है, तो वही मैं वहां पे करता हूं। अच्छा भैया आ गया समझ।
जीरो से टू। अगला राउंड कहां से कहां चलेगा? जब मैं यहां पे आया था मुझे पता ये सॉर्ट हो चुके हैं, इसमें जीरो होगा, इसमें वन होगा, इसमें टू होगा, एक स्वाइप ये करेंगे और एक स्वाइप ये करेंगे, ठीक। तो बोल सकता हूं जीरो से वन, पहले मैं जीरो में था तो इन दोनों को स्वाइप कर दिया तो मैं यहां पे आया, फिर वन पे था, इन दोनों को स्वाइप करा तो यहां पे आ गया। तो जीरो और वन दो ही चाहिए, क्योंकि मेरा एरे क्या है, इतना ही है, इतने एरे को करना है। तो इस एरे में कहां से कहां तक जाना पड़ेगा, यहीं तक ही जाना पड़ेगा। एक बार यहां पे स्वाइप होगा और एक बार यहां पे होगा, खत्म, दो बारी। हाँ भैया, लास्ट में कहां से कहां तक होगा, जब मैं लास्ट में पहुंच गया, ये इस टाइप से ये हो चुका है, इतना एरे मेरा बचा हुआ है, इतना ही बचा हुआ था ना, हाँ। तो ये जीरो था, ये वन था, तो यहाँ पे एक ही स्वाइप होगा, तो कहां से कहां तक, जीरो से जीरो तक। क्लियर है आपको? क्या ये आपको क्लियर है? हाँ भैया ये क्लियर हो चुका है। तो मैंने क्या पैटर्न देखा, पहले जीरो से थ्री, जीरो से टू, जीरो से वन और जीरो से जीरो, इनका मुझे एक पैटर्न बनाना पड़ेगा। तो मैं इसको इधर यहीं पे लिख देता हूं, इधर ही लिख देता हूं, सॉरी। पहले मुझे जीरो से थ्री, जीरो से टू, जीरो से वन और जीरो से जीरो। क्लियर है? हाँ भैया, मुझे यही पैटर्न बनाना है। और हर राउंड में क्या करना है, स्वाइपिंग ही तो करनी है, एक एक करके पीछे लेके जाना है। और स्वाइपिंग का आंसर मैंने निकाल रखा है, ठीक है। यहाँ पे भी स्वाइपिंग ही करनी है, जीरो से थ्री में, जीरो से टू में भी स्वाइपिंग ही करनी है, जीरो से वन में भी स्वाइपिंग करनी है, जीरो से जीरो में भी स्वाइपिंग करनी है। ये क्लियर है? हाँ भैया, ये हमको चमक रहा है। तो मैंने कहा इस रिजल्ट को हम कैसे ला सकते हैं, बताइए। अगर मैं आपसे पूछूं इस रिजल्ट को कैसे ला सकते हैं, मुझे पता है, पहले इसका आंसर हम लिख देते हैं इसका, ठीक है। जीरो वाला कांस्टेंट है, जीरो वाला कांस्टेंट है, जीरो वाला कांस्टेंट है, ये कांस्टेंट है। चेंज सिर्फ लास्ट वाला हो रहा है, लास्ट वाला हो रहा है, लास्ट वाला हो रहा है। क्लियर? तो पहले मैं इसका Code लिख दूं, हाँ भैया लिख दो स्वाइपिंग का, ठीक। तो ये अगर चेंज हो रहा है तो इसको हम आई मान लेते हैं, क्लियर? हाँ। तो मैं क्या कर रहा हूं कि फॉर जो मैंने वहां पे किया था, जे इक्वल टू जीरो से कहां तक जा रहा है, जे थ्री तक जाना है, less than equal to I, इसको थोड़ा अच्छे से लिखता हूं, j less than equal to I j plus plus. Clear? Clear? हाँ, जीरो से लेके वहां तक। फिर उसमें भी वही काम करूंगा कि इफ अगर मेरा एरे जे किससे बड़ा हो, मेरे अगले वाले से, एरे जे प्लस वन, तो उनको क्या कर दो, स्वाइप कर दो। क्लियर है? हाँ भैया, एरे जे को स्वाइप कर दो एरे जे प्लस वन से। क्लियर है? हाँ भैया, ये क्लियर है। यही कर रहा था, यही कर रहा था, हाँ, यहां से चमक रहा है, हाँ। अब मैंने अगर इसको आई माना है तो आई की वैल्यू कहां से कहां तक जा रही है, पहले आई थ्री था, फिर टू था, फिर वन था, फिर क्या बन गया, जीरो बन गया। तो आई के लिए मुझे कैसा लूप चलाना पड़ेगा, थ्री से लेके जीरो तक। तो लो भाई इसके ऊपर लूप डाल दिया, आई इक्वल टू थ्री से जा रहा है, आई जब तक ग्रेटर देन इक्वल टू क्या रहे, जीरो, आई माइनस माइनस, है ना। अब एक बार ये थ्री के लिए चलेगा, एक बार टू के लिए चलेगा, एक बार वन के लिए चलेगा, एक बार जीरो के लिए चलेगा। तो बताइए यहां तक चमका नहीं चमका, यहां तक चमका नहीं चमका? हाँ भैया यहां तक तो मुझे चमक गया। अब अगर मैं बोलूं ये थ्री आपको मिला कैसे होगा, ये यहां पे अगर फाइव साइज का था तो ये थ्री बना है, अगर एन साइज का होगा तो एन माइनस टू। तो मैं इसको अगर वैसे करके बनाऊं, कांस्टेंट के लिए नहीं सिर्फ वेरिएबल के लिए, तो आई यहां पे I equal to N minus two लिख सकता हूं, लिख सकता हूं, हाँ भैया। बाकी कहीं और चेंज करने की जरूरत है नहीं भैया। ये मैंने कहा ये ये कैसा अचीव किया मैंने, ये मैंने कहा ये थ्री कैसा आया था हमारा, ये थ्री कैसा आया था बताइए, कैसा आया था, खुद से क्वेश्चन पूछो एक बार, कैसा आया था। ये इसका साइज पांच था तो ये कितना बना, तीन बना, क्योंकि मुझे पता है मुझे यहां से यहां तक ही लेके जाना पड़ता है, ठीक है, क्योंकि एक कंपैरिजन, दो कंपैरिजन, तीन कंपैरिजन, चार कंपैरिजन, ठीक, तो जीरो से थ्री में चार कंपैरिजन मेरे हो जाते हैं, इसलिए तो मैंने एन को क्या करा, एन माइनस टू, ठीक। अगर इसके बाद भी अगर एक और होता ऐसे करके, ऐसे करके होता, अगर कोई एलिमेंट सेवन फोर लिख देता हूं, ऐसे करके होता, तो वहां पे कितने कंपेरिजन होते, एक दो तीन चार पांच, पांच कंपेरिजन वहां पे आते आते ना। तो यहां पे क्या आता, जीरो से लेके फोर तक, क्योंकि जीरो से फोर तक पांच नंबर होते हैं। क्लियर है? हाँ भैया अब क्लियर है। तो छह के लिए कितना आता वहां पे, चार आता, तो पांच के लिए कितना आ रहा है, तीन। तो मतलब यहां पे मैं किससे इनिशियलाइज करूंगा इसे, एन माइनस टू से, कि एन की कोई भी वैल्यू आप यहां पे डाल दो, मैं अपने प्रोग्राम को खत्म कर दूंगा। तो बताओ ये कौन सा चमका नहीं चमका? हाँ भैया चमक गया। भैया यार ये वाला पॉइंट मेरे अभी भी समझ नहीं आया, ये वाला, ये वाला मैं आपने वहां पे जे लेस देन कुछ करा था, यहां पे तो आपने कुछ और ही कर दिया। ये वाला यहां पे आपने जे लेस देन फोर लिखा था, वहां पे आपने J less than equal to I लिख दिया। मैंने कहा वो चीज ही सेम है, वो चीज ही सेम है। इसको आप ऐसा भी लिख सकते हैं चेंज करके, चार की जगह तीन, तो यही आपका एन माइनस टू हो गया। सेम काम, चाहे जे लेस देन फोर बोल दूं, J less than N minus one बोल दूं, या फिर J less than equal to N minus two बोल दूं, बात सेम ही होगी। हाँ भैया बात सेम ही होगी, सेम ही है ना। पहले चार था तो जे लेस देन चार, फिर इक्वल टू करा तो तीन कर सकता हूं, कर सकता हूं, हाँ चमका ये कॉन्सेप्ट, हाँ भैया। तो हमने एक पैटर्न बनाया था खुद के लिए जो हमने इस तरीके से फॉलो किया कि भैया जीरो से थ्री, जीरो से टू, जीरो से वन, जीरो से जीरो, ठीक। जीरो से थ्री मुझे एक ही काम करना है, किसका, स्वाइपिंग का, Bubble Sort वाला, एक बबल बनाते हुए वहां तक चलना है, जीरो से थ्री तक, फिर जीरो से टू तक, फिर जीरो से वन तक, फिर जीरो से जीरो तक। तो पहले मैंने उसका Code लिख दिया यहां पे कि मैं कैसे अचीव कर सकता हूं। मुझे पता है स्टार्ट मैं जीरो से कर रहा हूं, एंड यहां पे कर रहा हूं, तो कभी वो थ्री बन जा रहा है, कभी टू बन जा रहा है, कभी वन बन जा रहा है, कभी जीरो बन जा रहा है, तो मुझे पता नहीं था, तो मैंने उसको आई मान लिया। तो मैंने यहां पे लिख दिया जे इक्वल टू जीरो से J less than equal to I J plus plus, clear. हाँ, उसके बाद मैंने पीछे वाला Code ही लिख दिया कि if array J is greater than array J plus one, swipe कर दो, चमका। हाँ भैया, यहां पे भी हमने वही करा था जो अभी हमने यहां पे कर, करके आए, यहां पे भी सेम सेम ही काम करा। अगर ये पांच साइज का था ठीक है, तो यहां पे लिख दिया j less than equal to three, वही करा j less than equal to three आया वहां पे भी, उधर भी वही आया, तो इसलिए हमने ये काम यहां पे करे हैं एग्जीक्यूट। तो I think ये जो Code है ये आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। भैया एक बार इसको ड्राई रन करके दिखा दीजिए। मैंने कहा चलो इसको ड्राई रन कर लेते हैं, इसको हटा देते हैं। एक क्वेश्चन को करने के बहुत तरीके हैं, बहुत ज्यादा, आप किसी भी तरीके से कर सकते हैं। मैंने आपको अपना वाला तरीका बताया कि पैटर्न मैच होते रहे। सबसे पहले मेरा क्या था, i equal to n minus two, तो I n की जगह मैं पांच ले लेते हैं, ठीक। तो i equal to बन जाएगा यहाँ पे थ्री, ठीक। अंदर आया, j कहां से स्टार्ट हुआ, जीरो से, क्लियर है, हाँ। और कहां तक जाएगा वो, जब तक वो जीरो से लेके थ्री तक, जीरो से लेके थ्री तक। सबसे पहले उसने कंपेयर करेगा एरे जे को एरे जे प्लस वन से, अगर ये बड़ा हुआ तो इनको क्या कर देना, स्वैप कर देना। तो मान लो मैंने इनको स्वैप कर दिया, यहीं पे कर लेता हूं इसे, ये मैंने स्वैप कर लिया फोर और सेवन को, क्लियर है, हाँ। फिर वो ऊपर आया, जे कहां से स्टार्ट हुआ था, जीरो से स्टार्ट हुआ था, अब जे वन बन गया होगा, ठीक। जे यहां पे आया, फिर से क्या ये इससे बड़ा है, नहीं है, तो कुछ नहीं करना, जे को एक से आगे बढ़ा दो, तो जे टू बन गया। फिर यहां पे आया, फिर मैंने कंपेयर किया इन दोनों को, ठीक, बड़ा कौन है, एट, तो वो पीछे जाएगा, पांच आठ, बड़ा था ना, हाँ। फिर इसकी वैल्यू थ्री कर दी, क्या three less than equal to three होता है, होता है। इन दोनों को कंपेयर किया, ठीक, बड़ा आ रहा है एट, पीछे लेके चले जाओ, ये लो एट को पीछे लेके चले गए। तो पहला राउंड खत्म होने के बाद मेरा एट जो सबसे बड़ा एलिमेंट था वो कहां आ चुका है, सबसे लास्ट में, क्लियर, हाँ भैया। अब जे की वैल्यू चार हो गई होगी, four less than equal to three नहीं होता है, तो वो फिर से ऊपर चला जाएगा, आई की वैल्यू एक से घटा दो, टू हो गया। फिर से मैं यहां पर आया, फिर से जे क्या बन जाएगा, पहले जिसने देखा हो two greater than equal to zero होता है, जे को पहले जीरो बनाइए, बना दिया। फिर से वही कंपैरिजन, इन दोनों पे कंपेयर करो, जो बड़ा होगा उससे पीछे आएगा, इन दोनों पे कंपेयर किया, बड़ा कौन है, सेवन है, तो वो वही है, तो मैं यहां पे आ गया, जे इक्वल टू वन हो गया। फिर से इन दोनों में कंपेयर होगा, सेवन और फाइव में से बड़ा कौन है भैया, सेवन, तो सेवन को पीछे, जो बड़ा है वो पीछे आएगा, ठीक। अब ये टू हो चुका है, फिर से सेवन और थ्री में से बड़ा कौन है, सेवन, तो वो पीछे आएगा, ठीक। अब जे थ्री हो गया, जब जे थ्री हो गया तो three less than equal to two नहीं होता है, तो मैं यहां पे रुक जाता हूं। तो मैंने कहा था जब हम ये यहां तक अब सॉर्ट हो चुका है, क्लियर, हाँ। फिर से मुझे पता ये कंडीशन फॉल्स हो गई थी, फिर से वो वहां गया, आई की वैल्यू एक से घटा दी, फिर से जे इनिशियलाइज होगा जीरो से, तो जे को मैंने जीरो से इनिशियलाइज कर दिया, क्लियर है, हाँ भैया क्लियर है। अब सेम कहानी फिर से दोहराऊंगा, यहां पे आया, पहले कंपेयर करेगा कौन बड़ा है, चार और पांच में से, भैया पांच है तो वो तो ऑलरेडी पीछे ही है, इसको हटा देता हूं, वो तो ऑलरेडी पीछे ही है। फिर मैंने जे को वन बना दिया, पांच या तीन में से बड़ा कौन है, पांच, तो पांच पीछे चला जाएगा।
क्लियर? क्लियर? हाँ भैया, ये मुझे क्लियर हो चुका है। फिर जे की वैल्यू टू हो गई, क्या two less than equal to one होता है? नहीं होता है, तो मुझे पता चल चुका है यहां तक ये सॉर्ट हो चुका है। फिर से अब आई की वैल्यू एक से डिक्रीज होके जीरो बन जाएगी, ठीक। फिर से जी जे भी इनिशियलाइज होके जीरो बन गया। क्या zero less than equal to zero होता है? होता है। उसने कहा इन दोनों में से बड़ा कौन है? उसने कहा फोर, तो फोर को पीछे लेके चले जाओ, ये लो, ठीक। जे की वैल्यू एक से बड़ी, क्या वन मेरा less than equal to zero होता है? क्या one less than equal to zero नहीं होता, तो लूप ब्रेक, मैं बाहर आ गया इधर। फिर मैं ऊपर गया, आई की वैल्यू एक से घटा दी, क्या minus one greater than equal to zero होता है? उसने कहा नहीं होता, नहीं होता, लूप ब्रेक, मेरा एरे ऑलरेडी सॉर्टेड हो चुका है। क्लियर है? क्लियर है। अगर मैं इसको ना आपको एक लेमन वे में समझाऊं, बिल्कुल इस डायग्राम को देखो आप, और आपको ये अच्छे से एक समझ आ जाएगा कि इसको मैं डायरेक्ट कैसे लिख सकता हूं Code को, बिल्कुल आसानी से समझ आ जाएगा कि जीरो वन टू थ्री फोर, ठीक। हाँ भैया, मान लो यहाँ पे कुछ भी एलिमेंट भरे हुए हैं आपके, ऐसे ऐसे करके एलिमेंट भरे हुए हैं। मैं पहला पास चलाता हूं, ठीक है, मुझे पता है मेरा पहला पास चलेगा, ठीक है, इसमें, और क्या होगा, जो सबसे बड़ा एलिमेंट होगा वो यहां पहुंच जाएगा। क्लियर? अब मेरे पास एरे इतना बचा हुआ है। फिर मैं सेकंड राउंड चलाऊंगा, ठीक है, मुझे पता है उसके बाद मेरा सबसे बड़ा एलिमेंट यहां पे पहुंच जाएगा। तो पहले वाले में मेरा ऐसे था, अब ये ऐसे हो जाएगा, फिर ऐसे, समझ रहे हो कैसे कैसे चल रहा है। फिर मेरा एरे इतना ही बचेगा। तो एक लूप इसके लिए, एक लूप इसके लिए, एक लूप इसके लिए, और एक लूप इसके लिए, ऐसे करके आपको चलाना था। और वही काम मैंने यहां पे कर रखा है। नंबर ऑफ राउंड बाहर आ गए ये, ठीक, और जो काम करना था वो अंदर आ गया। टोटल राउंड कितने हो रहे थे आपके? चार हो रहे थे ना, जब पांच था तो चार राउंड हो रहे थे, तो ये चार राउंड ही आपको दिखाएगा कि एन की जगह मैं अगर पांच रख दूं तो पांच माइनस दो तीन होता है, तो थ्री से लेके जीरो तक कितने नंबर होते हैं? चार, तो चार राउंड चल रहे हैं। अंदर जो भी काम हो रहा था वो मैंने एग्जीक्यूट करवा दिया। तो क्या यह कॉन्सेप्ट आपको चमका ही नहीं चमका? हाँ भैया, ये तो मुझे चमक गया। अब अगर इसी में टाइम कॉम्प्लेक्सिटी की बात करूं तो क्या होगी इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी, बताइए। अगर इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी की बात की जाए, टाइम कॉम्प्लेक्सिटी की बात की जाए तो कितनी होगी बताइए, बताइए। अगर मैं लेमन वे में भी बताऊं आपको, ठीक, ये मेरा Code है, ये पूरा Code है, कलर चेंज करता हूं थोड़ा, व्हाइट ले लेते हैं। अब इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हम ढूंढते हैं, तो कैसे ढूंढेंगे? यहां से लूप देख लेता हूं, पहले आई क्या था, एन माइनस टू था भैया, ठीक। जब I N minus two था तो जे कहां, जे क्या था, कहां से कहां तक जा रहा है, जीरो से लेके कहां तक, यहां तक आई तक, तो जीरो से लेके एन माइनस टू तक। तो यह अंदर वाला कितनी बार चला होगा, एन माइनस वन टाइम चला होगा, जाहिर सी बात है। क्यों भैया जीरो से लेके एन माइनस टू में क्यों चला होगा? मैंने कहा अगर मैं जीरो से लेके थ्री बोल रहा हूं आपको, तो आपने एक बार जीरो के लिए किया होगा, एक बार वन के लिए, एक बार टू के लिए, एक बार थ्री के लिए, क्योंकि यहाँ पे लेस देन इक्वल टू है। तो ये कितनी बार चला है, चार बार। तो वही मैंने लिखा है कि एग्जीक्यूट एन माइनस वन टाइम हुआ है, तो ये चार बार आ गया। क्लियर? हाँ। फिर आई की वैल्यू एक से घटी तो आई बन गया एन माइनस थ्री। क्लियर है? हाँ। जे कहां से कहां तक चलेगा? जीरो से लेके एन माइनस थ्री तक, तो ये कितना होगा? एन माइनस टू। क्लियर है? फिर ऐसे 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 करते करते आई क्या पहुंच जाएगा? आई इक्वल टू हो जाएगा जीरो, हो जाएगा ना, जब आई फाइनली जीरो हो जाएगा, zero greater than equal to zero. हाँ, उसमें जे कहां से कहां तक चलेगा? जीरो से लेके जीरो तक। तब कितना काम होगा भैया? एक ही काम होगा, एक ही वर्क। तो मैंने देखा n minus one, n minus two, n minus three करते हुए ये चलता, तो ये कुछ ऐसे दिखता इनका सम, ये अप टू वन। इनका मुझे सम, सम वो करना था सम, कितना सम आएगा इसका? यही आएगा, यही आएगा इसका sum, sum of n minus one natural number. ठीक, इसको अगर मैं खोलूं तो ये कुछ ऐसा दिखेगा, एन स्क्वायर ही बचेगा, आपको पता ही है एन स्क्वायर ही बचेगा, बाकी सारे कांस्टेंट टर्म हम, हम इग्नोर कर देते हैं। अगर खोल के भी दिखाऊं तो ये दिखेगा, ये पहले टू को इग्नोर मारो, फिर ये छोटी टर्म को इग्नोर मारो, तो मेरे पास बचा है एन स्क्वायर। तो मैं कह सकता हूं कि इसकी जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी है ये ऑर्डर ऑफ एन स्क्वायर है। क्लियर? हाँ भैया क्लियर है। मैंने कहा time complexity order of n square निकल चुकी है। अब इसकी स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी कितनी होगी? मैंने कहा जब भी मैं स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी की बात करता हूं तो मैं ऑक्सिलरी स्पेस की बात कर रहा हूं, ठीक। जो गिवन एरे है वो टोटल स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी में ऐड होता है, इसके अंदर नहीं होगा। तो स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी कितनी होगी इसकी? ऑक्सिलरी स्पेस जो आपने एक्स्ट्रा लिया इस एरे को छोड़ के, आपने क्या क्या एक्स्ट्रा लिया था? एक आपने आई बनाया, बनाया होगा, ठीक, और एक आपने जे बनाया होगा, इसने मेमोरी ली होगी, एक इसने ली होगी, इसके अलावा किसी ने मेमोरी ली नहीं, तो मैं बोल सकता हूं order of one, constant memory में एक काम हो गया। हाँ भैया बोल सकते हैं। तो मैंने कहा इसकी बेस्ट केस में टाइम कॉम्प्लेक्सिटी कितनी होगी, कितनी होगी बेस्ट केस में? अगर मैं आपको बोलूं बेस्ट केस में कितनी इसके टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होती है, तो मैंने कहा बेस्ट केस में कैसे निकाल सकता हूं? जब मैं मानूं कि सारी कंडीशन मेरी आइडियल है, सारी कंडीशन जो मैं चाह रहा हूं, जैसे हम लीनियर सर्च में मान, मानते थे कि मैं कोई एलिमेंट ढूंढ रहा हूं, वो एलिमेंट मुझे पहले उस पर मिल गया, क्लियर। तो इसमें क्या हो सकता है बेस्ट केस कि मुझे सॉर्टिंग ही ना करना पड़े, मेरा एरे ऑलरेडी क्या हो, सॉर्टेड हो। मान लो मैं उस एरे को सॉर्ट कर रहा था, तो मान लो मेरा एरे मुझे ऐसी दे रखा कि बोला इसको सॉर्ट कर दो, इसको क्या कर दो, सॉर्ट कर दो। अब एरे तो मुझे दिख रहा है, इनिशियली तो मुझे पता नहीं है एरे सॉर्टेड है या नहीं है, ठीक। मुझे सेम अपना लॉजिक चलाना पड़ेगा, सेम अपना। इसको आप अपनी क्लास की तरह मान लो, मान लो ये बच्चे खड़े हाइट वाइज, ये बच्चे क्या है, हाइट वाइज खड़े, ठीक। तुम्हें नहीं पता अभी ये बच्चे प्रॉपर वे में खड़े हैं या वैसे ही खड़े हैं। अब तुम क्या करोगे, तुम फिर से डंडा लेके गए, अबे तुम दोनों में से बड़ा कौन है, तुम दोनों में से जो बड़ा है वो पीछे जाएगा। इसने देखा सही है, फिर इसने इन दोनों को कंपेयर किया, कौन बड़ा है, उसने देखा ये अब ऑलरेडी अपनी सही पोजीशन पे है। फिर इसने थ्री और फोर को कंपेयर किया, इसने कहा ये भी ऑलरेडी अपनी सही पोजीशन पे है। फिर इसने फोर और फाइव को कंपेयर किया, इसने कहा ये भी ऑलरेडी अपनी सही पोजीशन पे है, और ये बाहर खड़ा हो गया। इसने देखा यार मैंने किसी को भी पीछे नहीं भेजा, मैंने जब एक चक्कर लगाया किसी को भी नहीं भेजा, क्या इसको दूसरा चक्कर लगाना चाहिए इसके बाद? बताइए, क्या इसके बाद इसको दूसरा चक्कर लगाना चाहिए? मैं आपसे पूछ रहा हूं। फिर फिर वो वही काम करेगा जो मैं पिछले में कर रहा था। तो यहां पे मुझे क्या सीख मिली कि अगर मैंने एक चक्कर लगा दिया और मुझे ऐसा लगा कि मैंने कोई भी स्वाइपिंग नहीं करी है, एक भी स्वाइपिंग नहीं हुई ना, ना ये स्वाइप हुआ, ना ये स्वाइप हुआ, ये भी नहीं हुआ, ये भी नहीं हुआ, जब एक भी स्वाइपिंग नहीं हुई मेरी, तो मैं कंफर्म कह सकता हूं कि ये एरे सॉर्टेड होगा। ये एरे क्या होगा? सॉर्टेड होगा। क्लियर है? हाँ। तो इसकी बेस्ट केस में, बेस्ट केस ये ले रहे थे ना हम, बेस्ट केस, बेस्ट केस में इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी कितनी होगी? एन होगी। ठीक है, मैंने कितने कंपैरिजन किए? एक कंपैरिजन, दो कंपैरिजन, तीन कंपैरिजन, चार कंपैरिजन। तो बोल सकता हूं एन के चक्कर में मुझे एन माइनस वन कंपैरिजन करने पड़ेंगे। अभी मुझे अपने Code में चेंज करना पड़ेगा कुछ, अभी मैंने आपको वो नहीं बताया, ठीक, पर मैं कह सकता हूं इसको एन माइनस वन कंपेरिजन करने पड़ेंगे बेस्ट केस में। उसको पहले चेंज कैसे करेंगे वो चेंज हम यहाँ पे देख लेते हैं। Code में कैसे चेंज करेंगे कि मुझे ये पता चल पाए कि एक भी स्वाइपिंग हुई है नहीं हुई है। अगर एक भी स्वाइपिंग नहीं हुई है तो उसके बाद मुझे इसको आगे चलाने की जरूरत नहीं है। क्लियर है? मैंने वहां पे देखा ना, अगर एक भी स्वाइपिंग नहीं हुई पूरे लूप को चलाने के बाद, मान लो मैं ये वाली साइकिल चलाता यहां से यहां तक और एक भी स्वाइपिंग नहीं हुई, तो मैं बोल सकता हूं कि वो ऑलरेडी सॉर्टेड था। हाँ, तो मैं एक ले लेता हूं वेरिएबल, उसको ले लेता हूं बुलियन, बुलियन स्वैप्ड। बुलियन क्यों लिया? ऐसे करके, तो इसकी वैल्यू इसमें डाल देता हूं इनिशियली जीरो, इनिशियली क्या डाल देता हूं? जीरो डाल देता हूं। और अगर इसमें एक भी स्वाइपिंग होगी, क्योंकि स्वाइपिंग के लिए यहीं पे होगा, अगर ये वाला फंक्शन एक बार भी चला होगा तो स्वैप को बना देना आप क्या, वन बना देना, ताकि मैं समझ चाहूं पाऊं कि स्वैप हुआ है। ठीक, स्वैप जीरो बना दिया यहां पे, मैं अंदर आया तो इसने लूप ने काम खत्म करा होगा यहां से यहां तक। अगर यहां से यहां तक एक भी स्वाइपिंग नहीं, नहीं हुई है किसी राउंड में, तो मुझे क्या करना है, बाहर आके मैं उसको तोड़ दूंगा। तो वही मैं यहां पे करूंगा। जब ये बाहर आया यहां फॉर लूप से अपने, तो मैं यहां पे चेक कर लूंगा कि इफ क्या मेरा जो स्वैप्ड है इक्वल टू इक्वल टू अगर जीरो रहा, ठीक, एक भी स्वाइपिंग इसके अंदर नहीं हुई है, जब ये पूरा लूप खत्म हो गया है यहां से यहां तक, ठीक, उसके बाद एक भी स्वैप नहीं हुआ है तो ब्रेक कर दो लूप को, आगे जाने की जरूरत नहीं है, आगे चेक करने की जरूरत नहीं है। ये मैंने कर दिया। ये क्यों किया ये समझ आया? ये बुलियन स्वैप्ड क्यों लिखा ये समझ आया आपको? हाँ भैया, मैंने बोला मेरी प्रॉब्लम क्या थी, मुझे बस यही तो चेक करना था कि अगर एक भी स्वैप नहीं ना नहीं हुआ होगा तो मैं अपने लूप को ब्रेक कर दूंगा, उसके बाद फर्दर चेक करने की जरूरत नहीं है। तो वही मैंने यहां पे किया, एक बार तो चेक करना ही पड़ेगा मुझे यहां से यहां पे।
मैंने देखा ये भी अभी अभी भी नहीं हुआ स्वैप, अभी भी नहीं हुआ है, अभी भी नहीं हुआ है, और मैं बाहर निकल गया। तो मैंने देखा एक भी स्वैप नहीं हुआ है, तो स्वैप की वैल्यू क्या होगी उस टाइम पे? जीरो ही होगी। हाँ, तो जैसे मैंने देखा स्वैप जीरो है मेरा, तो भैया अब फर्दर चेक करने की जरूरत नहीं है, मेरा जो एरे है वो ऑलरेडी सॉर्टेड है। क्लियर है? हाँ। वो क्यों लिखा वो भी क्लियर है? हाँ। तो मैंने कहा इस केस में मैंने कितने कंपैरिजन किए होंगे, एक दो तीन चार, मतलब एन माइनस वन कंपैरिजन। ठीक, तो इतने में भी मैं अपने एरे को क्या कर सकता हूं, सॉर्ट कर सकता हूं। किस में? बेस्ट केस में। बेस्ट केस हम कब मानते हैं कि मेरी सारी कंडीशन आइडियल है। सारी कंडीशन आइडियल कब होंगी? कि उसने मुझे काम दिया है कि एरे को सॉर्ट करके दो, तो मैंने कहा क्या पता एरे ऑलरेडी सॉर्टेड हो, और जब एरे ऑलरेडी सॉर्टेड है एक बार तो मुझे अपने उसको चलाना ही पड़ेगा चेक करने के लिए कि ऑलरेडी सॉर्टेड है या नहीं है। तो मैं बेस्ट केस में बोल सकता हूं ऑर्डर ऑफ एन, जब आपका बेस्ट केस है। ठीक, अब इसको ना आप ओमेगा एन बी से भी डिनोट करा सकते हैं। ओमेगा एन किसको रिप्रेजेंट करेगा कि बेस्ट केस में मेरी कितनी कॉम्प्लेक्सिटी है। क्लियर है? क्लियर है? दोनों में से कुछ भी लिख सकते हो आप, ऑर्डर ऑफ एन भी लिख सकते हो, ये भी लिख सकते हो, पर इसके आगे ये लिखना पड़ेगा आपको बेस्ट केस। वर्स्ट केस में क्या होगा वो हम अब ऑलरेडी निकाल चुके हैं, टाइम कॉम्प्लेक्सिटी, उसमें कितने कंपैरिजन आएंगे, order of N square. Clear? हाँ भैया क्लियर है ये। अब एवरेज केस क्या होगा इसका, एवरेज केस, अब देखो एवरेज केस निकाल लेना बहुत सिंपल काम है। ठीक, एवरेज केस इसका भी ऑर्डर ऑफ एन स्क्वायर ही होगा, या फिर आप इसको थीटा एन स्क्वायर भी बोल सकते हैं। ठीक ठीक, ये क्लियर है? हाँ। एवरेज केस कैसे निकला होगा बताइए? या तो मैं डायरेक्ट यहां से लिख दूं कि एक बार वो पहली पोजीशन में हुआ होगा, एक बार दो, दो बार में होगा, एक बार तीन बार में, एक बार चार बार में, तो ऐसे करके मैंने एवरेज केस निकाला होगा। या आप एक बार होमवर्क में भी कर सकते हैं कि एवरेज केस मैंने कैसे निकाला होगा। क्लियर है ये ये पॉइंट्स क्लियर है? हाँ भैया। क्या आपको ये पूरा समझ आया है ये हमने कैसे सॉर्ट किया स्वैप्ड वाला फंक्शन? हाँ जी हाँ। अब एक छोटा सा एग्जांपल लेते हैं, उसके बाद हम Code पार्ट में जंप करेंगे। अब देखो छोटा एग्जांपल है, आपको स्वैप्ड वाला समझ आ जाएगा। मान लो मेरा एरे मुझे ऐसे दे रखा है, ऐसे करके, ठीक। अब आपको समझ आ जाएगा स्वैप्ड कर क्या रहा है। मुझे पता है इसमें मुझे राउंड चलाने पड़ेंगे, राउंड, ठीक। अभी इनिशियली मेरा राउंड वन स्टार्ट हुआ, राउंड वन, ठीक। मुझे पता राउंड वन में स्वैप मैं पहले जीरो कर लेता हूं कि अभी तक कोई भी स्वैपिंग नहीं हुई है। तो मैंने कहा क्या ये दो स्वैप होनी चाहिए? उसने कहा नहीं। मैंने कहा ये क्या ये दो स्वैप होने चाहिए? उसने कहा नहीं। मैंने कहा क्या ये दो स्वैप होने चाहिए? उसने कहा नहीं। क्या ये दो होने चाहिए? हाँ, क्योंकि ये बड़ा है ये छोटा है, तो स्वैप हो गया।
जब स्वाइप हो गया तो इसकी वैल्यू ऑटोमेटिकली वन बन जाएगी, ठीक। तो ये स्वाइप होने के बाद यहां पे आके मैं रुक गया, क्लियर। और सॉरी चार उधर जाएगा, पांच इधर आएगा, ये हो गया, क्लियर। मुझे पता है पहले राउंड खत्म होने के बाद मेरा यहां तक स्वाइप या फिर मेरा यहां तक सॉर्ट हो चुका है। अब सेकंड राउंड में क्या होगा, राउंड टू स्टार्ट किया, मैंने यहां पे देख लिया था कि स्वाइप हो रखा है, तो मतलब इसको अभी एक बार और चेक करना पड़ेगा। तो मैंने यहां पे लिख दिया स्वाइप्ड, फिर से जीरो, क्लियर। मेरे पास यही है, एक दो तीन चार पांच, मुझे पता है यहां तक सॉर्टेड है। क्या ये स्वाइप होनी चाहिए? नहीं, क्योंकि ये छोटा है ये बड़ा है। ये स्वाइप होनी चाहिए? नहीं। क्या ये स्वाइप होनी चाहिए? नहीं। ठीक, खत्म। ठीक, मुझे पता चल गया कि चार पांच मेरा क्या है, सॉर्टेड है। अब मैंने यहां पे देखा, जब मेरा ये पूरा राउंड खत्म हो गया, मैंने कहा मेरा एक भी स्वैपिंग इस राउंड में नहीं हुई है, एक भी स्वैपिंग इस राउंड में नहीं हुई है। जब एक भी स्वैपिंग नहीं हुई है तो मैं कह सकता हूं कि मेरा एरे टोटल सॉर्टेड हो गया, पूरा एरे, क्योंकि एक भी स्वैपिंग नहीं हुई थी। तो यहां पे इसके बाद फर्दर राउंड चेक करने की अब जरूरत नहीं है, राउंड थ्री राउंड फोर आपको चेक करने की कोई भी जरूरत नहीं है, इसलिए ये स्वैप्ड हमने लिखा है। पहले राउंड स्टार्ट होने से पहले स्वैप्ड को जीरो बना दो, ठीक। हाँ, मैंने मान लिया अभी तक कोई भी स्वैपिंग नहीं है, अगर एक भी स्वैपिंग उस राउंड में हो जाती है तो मैं स्वैपिंग को वन बना दूंगा, एक भी हो जाती है तो। और जैसे राउंड खत्म हुआ मैं चेक कर लूंगा कि भाई स्वैपिंग हुई है या नहीं हुई है। अगर नहीं हुई है, अगर नहीं हुई है तो मैं समझ जाऊंगा भाई ये एरे मेरा ऑलरेडी सॉर्टेड है। अब आप में से कुछ बच्चों का डाउट यहां पे होगा कि भैया ये तो यहीं पे सॉर्ट हो चुका था, पर मुझे कैसे पता चला चलेगा कि ये ऑलरेडी सॉर्टेड है, उसके लिए एक राउंड तो चलाना पड़ेगा ना। इसलिए आई होप आपको ये सब कुछ जो मैंने आज आपको लॉजिक बताए ये आपके समझ आए होंगे। तो चलते हैं इसके Code पार्ट में। चलो Bubble Sort के Code को इंप्लीमेंट करते हैं अपन लोग। तो सबसे पहले क्या करें, एक एरे बना लेते हैं, ठीक, वन थाउजेंड साइज का, क्लियर। हाँ, अब मैं यूजर्स को पूछ लेता हूं कितने साइज का उसे एरे चाहिए। एरे को वन थाउजेंड साइज का क्यों बनाया, क्योंकि इसको हमें क्या बनाना पड़ता है, एक कांस्टेंट एरे बनाना पड़ता है। जो लेक्चर को फॉलो कर रहे होंगे उन्हें ये अच्छे से पता होगा। तो मैंने बोल दिया कितने एलिमेंट वो एरे में डालना चाहता है, तो सीन से मैंने वो ले लिया। उससे पहले एक स्टेटमेंट दे देते हैं, C out enter the size of array. हाँ भैया, तो ये दे देगा मुझे लाके उसका साइज। जी हाँ, उसके बाद एलिमेंट को इंसर्ट करवाना है, ठीक, तो उसको मैं सिंपली करा दूंगा, integer i equal to zero से i less than n i plus plus, जो एन का साइज होगा वो वन थाउजेंड से छोटा होगा, ठीक, ये हमें कंस्टेंट था। अब यहां से मैं इनपुट को ले लेता हूं ऐसे करके, ये क्लियर? हाँ भैया, ये तो चमक गया। तो यहां पे भी लिख देता हूं enter the element in array, ये मैंने लिख दिया। हाँ जी भैया, अब आते हैं अपने Code पार्ट में। अब मुझे पता है इसमें दो लूप चलने वाले हैं, एक आउटर लूप होगा और एक इनर लूप होगा। तो हमने देखा आउटर लूप मैं कहां से चलाता हूं, i equal to n minus two से कहां तक, जब तक i greater than equal to zero हो, i minus minus, यही था, यही लिखा था हमने। हाँ भैया, अब इनर लूप कहां से कहां तक चलेगा बताइए, कि मुझे पता है जो इनर लूप चलेगा जे कहां से स्टार्ट होगा, जीरो से कहां कब तक, जब तक मैं आई तक ना पहुंच जाऊं, और यही जे प्लस प्लस। अब मुझे सिर्फ वैल्यू को कंपेयर करना पड़ता है कि इफ जो मेरा एरे जे अगर ग्रेटर हुआ एरे जे प्लस वन से, तो उनको कर देता हूं मैं स्वैप। ये लीजिए, स्वैप एरे जे को किससे कर दो, एरे जे प्लस वन। ये लीजिए, हमने यहाँ पे कर दिया इसे स्वैप। अब हम यहाँ पे एक बुलियन भी बना देते हैं, मैं देख लूंगा, चेक कर लूंगा कि वो स्वैप हुए भी है या नहीं हुए। तो बुलियन स्वैप नाम का एक बना देते हैं और इसको इनिशियलाइज कर देते हैं जीरो से। ठीक, अगर स्वैपिंग हो गई तो मैं लिख दूंगा स्वैप इक्वल टू वन। क्लियर है? हाँ भैया, ये क्लियर है। अब जैसे मैं इस लूप से बाहर आया, मुझे वही चेक करना पड़ेगा कि स्वैप्ड हुए भी हैं या नहीं हुए हैं। If swapped equal to equal to zero, एक भी स्वैपिंग नहीं हुई है, तो मैं बोल दूं ब्रेक कर दो लूप को, आगे चेक करने की जरूरत नहीं है। तो इस तरीके से हमने अपने Bubble Sort को इंप्लीमेंट कर दिया। ये हो गया मेरा आउटर लूप, ये हो गया मेरा इनर लूप। ठीक, इनर लूप में क्या करना था, मुझे सिर्फ ये चेक करना था कि मैं कितनी स्वैपिंग वहां पे कर रहा हूं। क्लियर? हाँ भैया। अब अंदर उसके बाद इसको प्रिंट करा देते हैं, integer i equal to zero से कहां तक, i less than n, i plus plus, C out जो एरे आई के अंदर एलिमेंट्स हैं, सिंपल सा है। हाँ भैया, तो ये हमने इसका Code पार्ट इंप्लीमेंट कर दिया। इसको रन करते हैं, देखते हैं कोई एरर मारा। चलो पहला एरर तो मुझे दिख गया। और अच्छा, उसने कहा जे को आपने डिक्लेयर नहीं किया है, तो लीजिए जे को भी हमने डिक्लेयर कर दिया। इसको क्लियर करते हैं। और कुछ एरर? हाँ जी, आई को भी आपने डिक्लेयर नहीं किया है, ओके लो जी, आई को भी कर दिया, क्लियर कर दिया। रन करते हैं, चलो अब रन हो गया अपना। तो कह रहा है साइज ऑफ एरे एंटर करो, तो एक काम करते हैं आठ साइज का डाल देते हैं और enter the element in array. तो आठ सात छह पांच तीन दो एक नौ ऐसे। तो ये मेरा आंसर आ गया है एक दो तीन पांच छह सात आठ नौ। ठीक, क्लियर? हाँ भैया ये क्लियर। तो हमने अपने Bubble Sort का एल्गोरिथम बहुत इजीली लिख लिया, जो मैंने आपको Code पार्ट वहां पे समझाया था लाइन बाय लाइन, वही हमने यहाँ पे लिखा है। स्वैप फंक्शन हमें क्या बता रहा है वो हमें, सॉरी स्वैप वेरिएबल हमें क्या बता रहा है वो हमें समझ आ चुका है। हमने कैसे स्वैपिंग करी वो हमें समझ आ चुका है। अब इसको एक बार इंप्लीमेंट करते हैं जीएफजी में जाके, कि इस Code को हम वहां पे भी रन करा के देखते हैं।
तो ये उनका Code पार्ट है, ठीक। अब इसमें वो कह रहा है कि Bubble Sort ही मुझे इंप्लीमेंट करना है, और यहाँ पे मेरे पास छूट है कि मैं इसको एन स्क्वायर में भी इंप्लीमेंट कर सकता हूँ। ये देखो इसने कहा है कि एक्सपेक्टेड उसे एन स्क्वायर ही है। अब इससे मुझे Bubble Sort का एरे दे रखा है और इंटीजर एन भी मुझे दे रखा है। अब एक काम मैं कर लेता हूं, जो Code मैंने यहां लिख रखा है उसे ही वहां भी लिख देता हूं, ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट, क्योंकि मैंने भी एरे का नाम ए आर आर लिया है, उसने भी ए आर आर लिया है, सेम सेम Code है, सेम है ना। हाँ भैया, क्योंकि मैंने भी A R A R R मान के ही करा था। हाँ भैया, तो लो मैंने कहा ये सीधा यहीं ले लेते हैं। Code थोड़ा अच्छा नहीं दिख रहा है पर चलो चलेगा इतना तो। तो एक बार इसको रन कर लेते हैं, I hope run हो जाएगा ये। हाँ जी बिल्कुल सही रिजल्ट आ रहा है। सबमिट कर लेते हैं। सेम Code था, कोई ऐसा डिफरेंस था नहीं, और हमारे सारे टेस्ट केस पास हो चुके हैं पांच में से, सॉरी 82 में से 82। तो I think यहां से हमें समझ आया कि Bubble Sort को हम कैसे इंप्लीमेंट इजीली कर सकते हैं। चलो चलते हैं वीडियो में वापस। तो I hope आज आपको अच्छे से सब कुछ समझ आया होगा। अब मान लो आपका जो होमवर्क है आपके लिए, जो आपको अच्छे से करना है, होमवर्क में क्या करोगे आप, क्लियर? पहला काम आपका ये है, अभी तक मैं क्या कर रहा था, सबसे बड़े वाले एलिमेंट को पीछे लेके जा रहा था, ये कर रहा था। तो मैं कह रहा हूं Bubble Sort यूज करो, Bubble Sort ही, और Bubble Sort को यूज करके इसको डिक्रीजिंग ऑर्डर में बनाओ। डिक्रीजिंग ऑर्डर, सबसे बड़ा आगे, फिर वो, फिर वो, वो। अब Bubble Sort आपको पता है कि कैसे लगता है। पहले मैं अगल बगल वालों को कंपेयर करता हूं, फिर उसके अगल बगल वालों को, फिर अगल बगल वालों को। आप कंपैरिजन कहीं से भी स्टार्ट कर सकते हो, आगे से भी कर सकते हो, पीछे से भी कर सकते हो, आपकी मर्जी हो, ठीक है। लेकिन कंडीशन यही है कि अगल बगल वाले हमेशा कंपेयर होंगे। या तो आप ऐसे करके स्टार्ट कर दो कि मैं स्टार्टिंग से कंपेयर कराऊं, या ऐसे ऐसे करके बबल बनते हुए चलेंगे, देख रहे हो ये बबल है, बबल है, या फिर पीछे से कंपेरिजन आप कहीं से भी कर सकते हो, वो आपकी मर्जी है, ठीक है। पर एल्गोरिथम आप ये यूज करोगे, उसको डिक्रीजिंग ऑर्डर में बनाना है, क्लियर। सेकंड, इंक्रीजिंग ऑर्डर ही रहेगा आपका, इंक्रीजिंग ऑर्डर ही, ठीक। Bubble Sort एल्गोरिथम लगेगा, लेकिन आप स्टार्ट करोगे लास्ट से, लास्ट से, लास्ट से बबल बनाना स्टार्ट करूंगा, क्लियर। मतलब भैया मैंने कहा इसको अगर ये मुझे कोई पॉइंट दे रखा चार एक दो तीन पांच तीन ऐसे करके मुझे दे रखा है एक एरे, ऐसे करके मुझे एरे दे रखा है। मैंने कहा इसको इंक्रीजिंग ऑर्डर में सॉर्ट करना है, लेकिन आप बबल बनाना स्टार्ट करोगे पीछे से, यहां से, ठीक, तो आप अगर पीछे से बबल बनाना स्टार्ट करोगे, मतलब ऐसे ऐसे कंपेयर करके इसको आगे लाओगे, फिर ऐसे आगे लाओगे, ऐसे आगे लाओगे, ऐसे आगे लाओगे, तो आपको किसको लाना आगे, जो सबसे छोटा एलिमेंट होगा, है ना, तभी तो बनेगा। हाँ भैया, तो पांच या तीन में से छोटा कौन है, तीन, तो तीन आगे आ गया इस वाले कंपेरिजन में। फिर दो और तीन को कंपेयर किया, दो छोटा है वहीं रहेगा, दो और एक को कंपेयर किया, एक छोटा है वहीं रहेगा, फिर एक और चार को कंपेयर किया, एक छोटा है तो एक आगे आ गया, एक इधर चार इधर। ठीक, मुझे पता है यहां तक सॉर्ट हो चुका है। अब फिर से पीछे से दोबारा कंपैरिजन स्टार्ट। तो जब तक आप इस टाइप के क्वेश्चन नहीं करोगे ना कि खुद से आगे पीछे करके, ये मत सोचना कि Bubble Sort एक स्टैंडर्ड एल्गोरिथम है उसके अलावा मैं कहीं यूज नहीं कर सकता। आप ऐसे ऐसे करके कहीं से भी बबल चला सकते हो, ये आपकी अंडरस्टैंडिंग बढ़ाएगा। आप अगर ये पूरा करते हो ना, एक दो ये दो, तो आपकी बिल्कुल, मैं बोल रहा हूं आपका दिमाग बिल्कुल खुल जाएगा कि भाई ऐसे इनको एग्जीक्यूट करते हैं। क्लियर है? हाँ, अगर आप इन दोनों को इंप्लीमेंट कर पाते हैं तो समझ लेना आपको लूप चलाना अच्छे से आ गया है और आपको Bubble Sort आप अपनी जिंदगी में कभी भूल नहीं पाओगे। क्लियर है? हाँ भैया क्लियर है। तो यार अब मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।